आज 30 April 2022 बाप दादा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, बाप आए हैं तुम्हारा ज्ञान योग से श्रृंगार करने। बाबा आए हैं तुम्हारा ज्ञान और योग से श्रृंगार करने। उस श्रृंगार को कायम रखने के लिए माया से कभी हार नहीं खाना। माया आपका सारा मेकअप खराब कर देती है। प्रश्न है, कौन सी एक छोटी बात निश्चय बुद्धि बच्चों के निश्चय को तोड़ संशय बुद्धि बना देती है? डाउटफुल बुद्धि कैसे बनती है? उत्तर है, निश्चय बुद्धि बच्चे अगर चलते चलते किसी छोटी भी भूल के भ्रम में फंस जाते हैं तो निश्चय टूट जाता है। अच्छा भला ज्ञान में चल रहे हैं, कोई गलती होगी और डाउट पड़ गया किसी तरीके से भी कोई, तो वो विश्वास टूट जाएगा उनका। यानी श्रीमत में भ्रम पैदा हुआ तो माया संशय बुद्धि बना देगी। बाबा ने तो ऐसे कहा था, बाबा ने तो ऐसे कहा था, ये कैसे हो गया, ये कैसे हो सकता है? बाबा है भी कि नहीं, बाबा देखता भी है कि नहीं? अगर कुछ भी डाउट आ गया तो आप गए। जो संशय बुद्धि बनते हैं, डाउट कोई पैदा हो गया, वो फिर निशानी क्या होगी? वो सर्विस भी नहीं कर सकते। किसी को क्या ज्ञान सुनाएंगे वो? और उनसे विकारों को जीतने की मेहनत भी नहीं होती कि मेहनत करें चलो विकारों को जीतने मुश्किल हो जाएगी, है ना। ठीक तो हुआ नहीं, बाबा ने कहा था कि मैं हिम्मत कर, मैं हमारी मदद करूंगा, बाबा ने मदद तो की नहीं। भाई ये नहीं पता कि भी हिम्मते बच्चे मदद बाप है, आपने हिम्मत छोड़ दी तो बाबा मदद कहाँ करेगा, है ना। श्रीमत को पूरा समझा नहीं, डाउट पैदा कर लिया। ऐसे कमज़ोर बच्चों को भी रहम दिल बाप, अगर मान लो डाउट कोई आ भी गया, कितना रहम दिल बाप हमारा है, ऐसे बच्चों को भी रहम दिल बाप राय देते हैं, बच्चे अगर तुम्हें विकार सताते हैं, सर्विस भी नहीं करते हो, तो बाप को तो याद करो, योग तो करो, उससे खुद ही जीत होनी शुरू हो जाएगी। विकारों पर भी जीत लोगे और सर्विस भी कर पाओगे, पर योग ना छोड़ना। तभी कहते हैं सबसे बड़ा बल योग बल। कुछ भी हो जाए, गलतियां कितनी भी हो जाए, योग बल बढ़ाते रहो, सब कुछ ठीक ऑटोमेटिकली हो जाएगा। अगर योग छोड़ा, ज्ञान योग छोड़ा, तो तो पक्का गए की गए। गीत है, तुम ही हो माता पिता, तुम ही हो, तुम ही हो बंधु सखा, तुम ही हो। ओम शांति।
ओम शांति।
ये किसकी महिमा है इतनी बड़ी? माता पिता बंधु सखा तुम हो। माता पिता की, तुम उस माता पिता के बच्चे हो जिनकी ये महिमा है। उनको कहा जाता है बेहद का रचयिता। अब देखो कितने बीके हैं, ब्रह्मा कुमार कुमारियां हैं, जगत अम्बा और जगत पिता, यानी ब्रह्मा के भी चित्र है, सिर्फ भिन्न भिन्न चित्र बना दिए हैं। तुम जानते हो विश्व के आदि अर्थात सतयुग में अथाह सुख थे, अभी फिर से बेहद के बाप से बेहद के सुख का वर्षा ले रहे हैं। अब ये महिमा, इतना बड़ा बेहद का सुख का वर्षा लेना, ये महिमा लौकिक माँ बाप की नहीं हो सकती। ये है बेहद के माँ बाप की बात। तो परम पिता परमात्मा को ही मात पिता कहा जाता है। परंतु प्रॉब्लम क्या है? है वो निराकार। ये तो बहुत बार समझाया है कि नई रचना,
हम्म।
नए धर्म के लिए ये नया ज्ञान है, यानी देवी देवता धर्म अभी है नहीं। कोई भी नहीं कहेंगे कि हमारा देवी देवता धर्म है। क्यों नहीं कह सकते इस समय? क्योंकि देवी देवताएं तो संपूर्ण निर्विकारी थे और अभी अभी सब है विकारी। और धर्म प्राय लोभी जरूर होने चाहिए।
तभी तो फिर से उस धर्म की स्थापना करने के लिए बाप को आना पड़े। बाबा के महावाक्य है ना, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानि भवति भारते, जब भारत में ग्लानि होती है तो अभी तुम बच्चों को बाप और वर्षे को याद करना है। खेल ही सिर्फ क्या है, बाबा को याद करो और बाबा के वर्षे को याद करो। वर्षे के लिए, वसीयत के लिए, प्रॉपर्टी के लिए माँ के पेट से जन्म ले, फिर बाप को याद करते हैं। जन्म तो लिया, परंतु थ्रू किसके? माँ के थ्रू ही जन्म लेगा ना। बाप तो बाद में है, माँ तो पहले है ना, माँ के थ्रू जन्म लेगा। माना माँ से जन्म लेते ही हैं। यहाँ भी ऐसे है, थ्रू माँ के तुम बच्चे बने हो। अगर ब्रह्मा को माँ नहीं समझोगे तो शिव बाबा तुम्हारा बाप भी नहीं बनेगा। ये बात अंडरस्टैंडिंग की है, ये बात समझने की है। माँ चाहिए ना, तो थ्रू माँ के तुम बच्चे बने हो। याद करते हो शिव बाबा को वर्षा लेने के लिए वाया माँ। ब्रह्मा को फोटो क्यों लगी है? ये माँ है। शिव बाबा इनके तन में आकर, इनमें प्रवेश करके हमें अडॉप्ट करते हैं, तुम मेरे बच्चे हो। तो इनको देखो और फिर शिव बाबा को याद करो, फॉलो इनको करो। परंतु कोई को निश्चय है इस बात का, कोई को नहीं है। ऐसे नहीं कि सभी को निश्चय है इस बात का, उसे बाबा बाप है, ब्रह्मा माँ है, क्योंकि माया घुटका दिलाती रहती है और कहीं ना कहीं किसी न किसी बात पर फंस पड़ते हैं। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि श्री मत पर ना चलने वाले अपनी ही भूलों के भ्रम में फंसते हैं, गलती खुद ही करते हैं और उसी में डाउट पैदा हो जाता है। निश्चय है तो फिर और सब बातें छोड़ देते हैं। जब बाबा में निश्चय है, बातें तो लास्ट तक आएगी, छोड़ देते हैं बातों को। अब करना क्या हमारा काम फिर? सुनना है और सुनाना है। कोई कहते हैं हम सर्विस नहीं कर सकते, बाबा कहते हैं सर्विस करना मीन्स प्रजा बनाना। अरे प्रजा नहीं बनाएंगे तो राजा भी नहीं बनेंगे। अच्छा, और कुछ नहीं करते हो तो सिर्फ शिव बाबा को याद करो, स्वर्ग में तो आ जाएंगे। अच्छा, विकारों को जीतने की मेहनत नहीं होती?
विकारों को जीतने की मेहनत नहीं पहुंचती, फिर भी नहीं विकार जीत पा रहे, फिर गलती पे गलती हो रही है, कोई बात नहीं। बाबा कहते फिर भी बाप को याद करो तो स्वर्ग में आ जाएंगे, परंतु पद कब मिलेगा? गलती पे गलती करोगे तो पद कब मिलेगा? तो बाप समझाते हैं भक्ति का पाठ अब खत्म होना है। भक्ति का पाठ अब खत्म होना है। भक्ति का फल देने बाप आए हैं, तो तुम ही नंबरवार पूरी भक्ति करते हो। पहले पहले भक्ति करते हो किसकी? शिव बाबा की, फिर ब्रह्मा विष्णु शंकर की। अभी तो देखो गली गली में कितने मंदिर बना दिए हैं, कितने सत्संग होते हैं, जहां ये सब चीजें बहुत हैं। वहां फिर ये कुछ भी नहीं होगा। सतयुग में मंदिर गुजारे कुछ भी नहीं होगा, एक भी मंदिर नहीं रहेगा। अभी तो भक्ति की कितनी सामग्री है। तो द्वापर कलयुग है भक्ति मार्ग का युग। भक्ति मार्ग का युग माना तमो प्रधान बनने का युग। अब बाप इन सब झंझटों से छुड़ा देते हैं। कौन झंझट है? पाठ करना, पूजा करना, तप करना, जप करना, ये सब झंझटों से छुड़ा देते हैं। कहते हैं hear no evil, see no evil. ये बुराइयां हैं। शास्त्रों को पढ़ना, मनुष्य मत पर चलना, ये सब बुरा है। ना सुनो, ना बोलो, ना देखो, ना करो इनके अकॉर्डिंगली काम। तो क्या करो? देह सहित, अपनी देह सहित इन सब से ममत्व मिटाओ। अब तुम्हें नए घर में चलना है, और जब स्थापना हो जाए तभी तो चलेंगे ना। सतयुग बनेगा तभी तो चलेंगे ना। अब ये है पुरानी दुनिया, कलयुग, दुख धाम। ये है अंतिम जन्म। अभी तुम ईश्वर की गोद में बैठे हो, दुनिया कलयुग में, और तुम इस समय संगम युग पर ईश्वर की गोद में बैठे हो, यानी मात पिता की गोद में हो।
ला मुजीब, अकॉर्डिंग टू लॉ, बाप ब्रह्मा मुख से तुमको जन्म देते हैं, तो ये माँ हो गई। लेकिन तुम्हारी बुद्धि फिर भी शिव बाबा तरफ चली जाती है। चाहे माँ यह बुद्धि वहां जाती है। तुम मात पिता हम बालक तेरे, तुम्हारी कृपा से सुख घनेरे। यानी शिव बाबा तरफ लव चला जाता है। क्यों? क्योंकि तुम सजनिया भी हो, खाली बच्चे तो नहीं हो, सजनिया भी हो। अब तुम्हारा साजन कौन है? शिव बाबा आया है। क्या करने? तुमको श्रृंगार करके लायक बनाने। तो ज्ञान और योग से तुम बच्चों को श्रृंगारते हैं। आत्मा का श्रृंगार क्या हमारा? ज्ञान योग। सिर्फ तुम नहीं हो जो सामने बैठे बाबा, तुम ही नहीं हो। ये आवाज तो सब सेंटर्स पर सुनते हैं। बाबा की आवाज तो सब सेंटर्स पर सुनते हैं, हजारों सुनते ही रहेंगे। यानी सभी का श्रृंगार होता रहता है। कितने श्रृंगार करते करते फिर मैले हो जाते हैं। अच्छा भला ज्ञान हो रहा है फिर भी गलतियां कर लेते हैं, मैले हो जाते हैं। बाबा क्या बोलते हैं, जो मैला हो गया फिर जो गलती कर ली इसने, फिर बाबा गधे का मिसाल देते हैं। गधे को कितना भी सवार लो, कितना भी नहला लो, जहाँ रेत दिखेगा तुरंत वहाँ पर फिर लेट जाएगा वो। ऐसे यहाँ पर भी है, ज्ञान योग करते हैं फिर गंध में फंस जाते हैं। तो तुम बच्चों को तो सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण संपूर्ण निर्विकारी बनना है। तो घड़ी घड़ी माया से हार नहीं खानी है। कहते हैं बाबा आज माया ने थप्पड़ मार दिया। बाबा कहते हैं तुम कुल को कलंक लगाने वाले हो। अरे तुम्हारा परिवार है, तुम विकारों में चले गए, ये तो कुल को कलंकित कर रहे हो। बाप की भी निंदा तो बच्चों की भी निंदा कराते हो, तुम तो और ही गिर पड़े। अगर एक बार गलती की ऐसी, अब गिरते रहोगे, क्योंकि इस काम महाशत्रु पर तो पूरी जीत पानी है। और जीत पाने के लिए बाप से प्रतिज्ञा करनी पड़ती है। जब तक प्रतिज्ञा नहीं करोगे तब तक बाबा की हेल्प भी नहीं मिलती।
अब बाप है स्वर्ग का रचयिता, सो तो जरूर स्वर्ग का मालिक बनाएंगे। जो ये सहज राज योग सीखेंगे, जो ये हठ योग नहीं, ये सहज राज योग सीखेंगे, वही स्वर्ग में आएंगे। ऐसे नहीं कि सभी स्वर्ग में आएंगे। भल ये समझते हैं कि नई दुनिया गॉड फादर रचते हैं, कहते हैं ना क्रिएटर, गॉड फादर क्रिएटर है नई दुनिया का, ये सब समझते हैं। बाकी नई दुनिया में राज्य कौन करते हैं, ये राज तो जब कोई समझावे। बस जानते हैं भारत प्राचीन है, परंतु यथार्थ एक्यूरेटली यथार्थ रीति तो भारतवासी खुद ही नहीं जानते। जो देवी देवताएं थे ओरिजिनल में वो ही नहीं जानते, तो औरों को क्या बताएंगे। तो तुम बतला सकते हो, क्या बतला सकते हो कि भारत जैसा पवित्र खंड और कोई दुनिया में हो ही नहीं सकता। और भारत जैसा पवित्र है, पवित्र था, इसलिए भारत जैसा मालामाल और कोई खंड ही नहीं, कोई कॉन्टिनेंट नहीं है। अभी अमेरिका आदि के पास बल बहुत धन है, परंतु भारत की भेंट में तो ये जैसे कौड़ियां हैं। कहाँ सतयुग में भारत सोने की चिड़िया थी, उस हिसाब से अमेरिका में क्या है, कुछ भी नहीं है, कौड़ियां हैं। तो भारत ही सब धर्मों का तीर्थ स्थान है। माउंट आबू क्या है ये सबसे बड़ा तीर्थ स्थान। सभी आत्माओं का बाप भारत में आते हैं। क्या करने आते हैं भारत में? नरक को स्वर्ग बनाने, कलयुग को सतयुग बनाने। माने सबको लिबरेट करते हैं, दुखों से लिबरेट करते हैं। अगर महिमा है तो उन्हीं की महिमा है, तो उन्हीं की। फूल भी उन्हीं पर चढ़ाने चाहिए। परंतु हुआ क्या, गीता में नाम गुम कर दिया है, इसलिए ममत्व कम कर दिया। फिर क्रिश्चियन लोगों ने भी उल्टी सुलटी बातें सुनी है, तो वो भी फिर गिलानी की बातें दुनिया को सुनाते हैं, अपने धर्म में बहुतों को कन्वर्ट करते गए, है ना।
कितने क्रिश्चियंस बनते होंगे, है ना। वो क्या कहते हैं, निंदा करते हैं ना कि कहते हो जी भारत में श्री कृष्ण को भगवान मानते हैं।
हाँ।
फिर कहते हैं कृष्ण की 16,108 रानी आती। बताओ जिनका भगवान ही 16,108 रानी रखेगा तो बाकी को क्या होगा। फिर कहते हैं जी भगवान है श्री कृष्ण, फिर कहते हैं जी गोपियाँ नहा रही होती थी, ये कपड़े चोरी कर लेता था, वाह देखो जी कैसा भगवान है इनका, है ना। और फिर बाबा ने ऐसी बात सुना करके फिर उन्होंने अपनी तरफ सबको कन्वर्ट कर लिया क्रिश्चियंस ने। अब ये तो कल्प कल्प होता ही रहेगा। बाप कहते हैं जब ऐसे धर्म ग्लानि होती है तब फिर मैं आकर भारत को हीरे जैसा बनाता हूँ। तो बेहद के बाप से बेहद का सुख मिलता है, यानी स्वर्ग की स्थापना होती है। तो वो है शिव बाबा। स्वर्ग की स्थापना करने वाला कौन है? शिव बाबा, हमारा बाबा बाप। और तुम हो शिव शक्ति, भारत माताएं, और हो तुम गुप्त। किसी को पता नहीं है कि शिव की शक्ति है, यही है। तुम शिव शक्ति सेना को मनुष्य क्या जाने, लोगों को क्या पता शिव शक्ति है। तुम ही जानते हो कि बरोबर हम शिव शक्ति पांडव सेना है। ये नई राजधानी स्थापन हो रही है। तो ये है पुरानी पतित दुनिया। कलयुग क्या है? पुरानी पतित दुनिया। और वो है यानी सतयुग है पावन नई दुनिया। अब इस पतित दुनिया में पावन कोई हो ही नहीं सकता। शास्त्रों में तो क्या क्या बातें लिख दी है, सुनाने वाले भी बड़े होशियार होते हैं। शास्त्र भी सुनते आए, सात रोज का पाठ भी रखते आए, अब रुद्र यज्ञ आदि भी रचते आए, फिर भी है ना, रुद्र यज्ञ रचा, शास्त्र भी पढ़े, सात दिन का गीता का वो गीता की वो पाठ भी रखा, कितना कुछ यार कुछ ये नहीं किया। फिर क्या, फिर भी क्या हुआ, क्या रिजल्ट निकला? फिर भी दुनिया को तमो प्रधान बनना ही है, चाहे कुछ भी करे।
वापिस तो एक भी नहीं जा सकता। अब मनुष्यों को ज्ञान ही नहीं है, सच्चाई का ज्ञान ही नहीं है, तो शास्त्रों का कनरस बहुत अच्छा लगता है। शास्त्रों में कनरस, म्यूजिक चला दिया, बड़ा अच्छा लगा, वाह जी बड़ा अच्छा सत्संग था जी, क्या था जी, बस कानों को सुंदर लगा, इतना ही सुंदरता थी। तुमको अभी वो अच्छा नहीं लगता। अब शास्त्रों का ज्ञान है ना, वो पाठ पूजा अच्छा नहीं लगता, इसलिए इसलिए बाप कहते हैं हियर नो इविल, तुमको शास्त्रों में ज्ञान सुनने की अब कोई जरूरत नहीं है। क्या करो फिर? सिर्फ मुझे याद करो और श्रीमत पर चलो तो श्रेष्ठ बनेंगे। आसुरी मत, मत पर चलने से असुरी बनते जाएंगे, क्योंकि ये है, वो है रावण मत। मनुष्य रावण मत पर है, तभी तो रावण को जलाते रहते हैं। बाप हर एक बात अच्छी रीति बैठ समझाते हैं। अब बीज और झाड़ की नॉलेज है, बीज से इतना बड़ा झाड़ निकला, एक नूर से सब जग उपजे, इसको कहा जाता है कल्प वृक्ष। कल्प मैंने पूरे साइकिल का वृक्ष, इतना बड़ा वृक्ष कैसे बन गया? अब इनकी आयु पांच हजार वर्ष है, शास्त्रों में लिख दी है लाखों वर्ष है। अगर सतयुग को लाखों वर्ष हुए हो, फिर तो हिंदू बहुत ढेर होने चाहिए दुनिया में। तो अब तुम बच्चे अच्छी रीति जानते हो कि विनाश तो होना ही है। नेचुरल कैलेमिटीज भी आती जाएंगी, प्राकृतिक आपदाएं, बाढ़ आएगी, भूचाल आएगा, भूकंप आएगा, ये तो आती जाएगी। इनको फिर वो कह देते हैं गॉडली कैलेमिटीज, भगवान ही सब कुछ कर रहा है जी, बाढ़ भगवान ही ला रहा है जी, ऐसे लोग कह देते हैं। है ये नेचुरल कैलेमिटीज, क्या कहते हैं लोग? गॉडली कैलेमिटीज। परंतु गॉड थोड़ा ही कैलेमिटीज लाते हैं, भूचाल वो थोड़ा लाएगा, बाढ़ वो थोड़ा लेके आएंगे। ये तो ड्रामा में नूंद है, क्योंकि विनाश ना हो तो नई दुनिया कैसे रची जाए। अब महाभारत लड़ाई से ही तो स्वर्ग के गेट खुलेंगे। तो बच्चों ने साक्षात्कार किया है, पर मंजिल बहुत भारी है, तो कई हिम्मत नहीं रखते। नहीं, लक्ष्मी नारायण बनना, विश्व का मालिक बनना बहुत बड़ी मंजिल है ना। तो कई हिम्मत नहीं रखते। देखो कल भी बाबा समझा रहे थे कि इस मृत्यु लोक में तुम्हारा ये अंतिम जन्म है, लास्ट जन्म है। अब मैं अमर लोक का मालिक बनाने आया हूं। ये अंतिम जन्म बाप का कहना मानो। इतने जन्म तो अपनी मनमत थी, मनुष्य की मत पर चले, अब मेरी मत पर चलो। क्या क्या बाबा की मत है? पवित्रता की प्रतिज्ञा करो कि बाबा आपसे प्रतिज्ञा करते हैं आज से संपूर्ण पवित्र रहेंगे। अब लौकिक बाप का भी अगर बच्चा कहना ना माने तो क्या बाप कहेंगे? बाप कहेंगे ना तुम तो कपूत बच्चा हो। अब बाबा तो है सर्वशक्तिवान, उनके फरमान पर चलने से मदद भी मिलेगी। कहना मानोगे तभी तो बाबा मदद करेगा। फिर बच्चे कहते हैं अच्छा बाबा सोचेंगे। अरे सोचने में टाइम है? अरे कल शरीर छूट जाए तो वर्षा तो मिलेगा ही नहीं। पांच विकारों की बीमारी है ये। पांच विकार क्या है? बीमारी है, और ये बहुत कड़ी बीमारी है। ये तो माया ने सबको रोगी बनाया है। और अब बाप कहते हैं मेरी श्रीमत पर चलो। क्या बाबा कहते हैं? बहुत हो गया, अब तो मेरी श्रेष्ठ मत श्रीमत पर चलो। माया तो बहुत विकल्पों में लाएगी, बड़े नेगेटिव थॉट्स वो लाएगी, बहुत तूफान आएंगे, दिवाला निकल जाएगा। और गलत काम करोगे, विकारों में जाओगे तो बैंक करप्ट हो जाओगे, दिवाला निकल जाएगा। फिर कहेंगे ये क्या, बाबा का बनकर भी ये हाल हुआ है ना, बाबा का बना तो ये हाल हुआ, परंतु परंतु बाप कहते हैं तुमने शिव बाबा को सब कुछ दे दिया, तुम तो ट्रस्टी हो गए, वो तुमको पूरा हिसाब दे देंगे, तुम चिंता क्यों करते हो, ट्रस्टी बन के रहो। बाबा तन मन धन सब तेरा बोला ना हमने, अब उसका समझ लो सब कुछ उसका है, अब जैसे वो कहते हैं वैसे यूज करो। तो तुम जानते हो अभी तो भारत का बेड़ा गर्क है, डूबा हुआ है, तो बाप सैल्वेज करने आते हैं।
घर।
बाप बगैर स्वर्ग कौन बनाएंगे? कौन बनाए स्वर्ग? फिर कहते हैं शास्त्रों में द्वारिका नीचे चलेगी, सोने की द्वारिका जो थी वो नीचे चलेगी। अब ऊपर कैसे आएगी? क्या कच्छ मच्छ जो बाबा का अवतार बना दिए हैं वो लेके आएंगे ऊपर? ये ड्रामा का चक्कर है जिसको समझना है। क्या चक्कर है? सतयुग त्रेता जब ऊपर है तब द्वापर कलयुग नीचे चले जाएंगे। सृष्टि चक्कर का चित्र इतना बड़ा बनाना चाहिए जैसे आईना फुल साइज का भी बनाते हैं ना। तो बाप कहते हैं बच्चे सृष्टि चक्कर का आईना बनाओ, इतना बड़ा चित्र बनाओ, उस आईने में क्या करो, अपना मुंह देखते रहो, कहीं बंदर तो नहीं बन पड़ते हो। उस आईने में अपना देखो, ये बंदर तो नहीं बन पड़ते हो, क्योंकि जिनमें विकार है वो बंदर है। बाबा कहते हो बंदर से भी बदतर है, क्योंकि देवताएं तो मंदिर लायक है। अब वास्तव में सन्यासियों का कभी मंदिर नहीं बनाया जाता, मंदिर सिर्फ देवताओं का होता है। क्यों ऐसा क्यों है? क्योंकि उन्हों की आत्मा और शरीर दोनों पवित्र है। यहाँ पवित्र शरीर तो मिल ना सके। कलयुग में शरीर कहाँ मिलेगा पवित्र शरीर? मनुष्य कितने फिर यज्ञ रचते हैं, कथाएं सुनाते रहते हैं, और बाप तो एक ही बेहद का यज्ञ रचते हैं जिसको कहते हैं रुद्र यज्ञ। तो इस यज्ञ से ही विनाश ज्वाला प्रज्वलित हुई, बाकी सब यज्ञ खलास हो जाते हैं। तो रुद्र ज्ञान यज्ञ, रुद्र का जो है ज्ञान यज्ञ मशहूर है। उन्होंने रुद्र यज्ञ कह दिया है, क्या ये ज्ञान यज्ञ तो मशहूर है। शिव ज्ञान यज्ञ मशहूर नहीं है। रुद्र की और शालिग्रामों की पूजा होती है। कितने शालिग्राम बनाते हैं, शिव तो एक ही बनाते हैं, एक शिव बना दी, बना दिया, लिंग बना दिया, बाकी छोटे छोटे शालिग्राम। अब क्योंकि प्रजा तो ढेर बनेगी, इतने थोड़े ही बना सकेंगे, है ना। तो शिव बाबा और तुम बच्चों की पूजा होती है। शालिग्राम किसकी पूजा है? हम बच्चों की।
अब प्रजा तो ढेर बनेगी, इतने थोड़े ही बना सकेंगे। शिव बाबा और तुम बच्चों की पूजा होती है। क्यों? क्योंकि तुम सारी दुनिया को इस समय लिबरेट करते हो, तो तुम हो शिव शक्तियां, सेल्वेशन आर्मी, राहत दिलाने वाली आर्मी। ऐसे बहुत हैं जो सब स्वयं को सर्वोदय लीडर कहते हैं। सर्वोदय माना अब सारी दुनिया पर दया करना। दया तो कोई कर ही ना सके, सारी दुनिया पर नहीं दया कर सकता कोई। सब पर रहम करने वाला रहम दिल शिव बाबा को ही कहा जाएगा। रहम कर सागर कौन है? शिव बाबा ये नहीं, उसको ही कहा जाएगा। मनुष्य नाम तो बड़े बड़े रखवाते हैं, टाइटल कितने रखवाते हैं? सर्व पर दया व कृपा करना, अर्थात सुख धाम में ले जाना। अब ये काम तो एक परमात्मा का ही है। सभी का गति सदगति दाता एक ही शिव बाबा है। मनुष्य किसी की सदगति नहीं कर सकते। कोई भी मनुष्य है जिन्होंने शास्त्र लिखे हैं, कोई भी किसी की सदगति नहीं कर सकते, एक के भी नहीं कर सकते, इम्पॉसिबल। तुमको कहते हैं कि तुम लोग शास्त्रों को नहीं मानते हो। लोग कहते हैं ना, तुम लोग शास्त्रों को नहीं मानते हो, लेकिन जो चीज सामने है, आंखों से देखते हैं, मानते कैसे नहीं? परंतु अभी हम श्रीमत पर चलते हैं, जिससे श्रेष्ठ बनेंगे। और श्रीमत श्रेष्ठ मत है भगवान की, श्री कृष्ण की मत पर नहीं चलते हम, श्री कृष्ण की मत पर नहीं चलते। कृष्ण की आत्मा भी पिछले जन्म में श्रीमत से ऐसा श्रेष्ठ देवता बनी थी। क्या बोला? कृष्ण की आत्मा भी पिछले जन्म में श्रीमत से ऐसा श्रेष्ठ देवता बनी थी। कौन? श्री कृष्ण की आत्मा। बाबा का तत्वम, तुम भी तो ऐसे ही बनोगे, क्योंकि उनकी राजधानी भी होगी ना, उनकी राजधानी भी होगी कि नहीं होगी?
बाबा ने कहा अकेला कृष्ण क्या करेगा? कांटों से फूल बाप के सिवाय और कोई बना ही ना सके। बाप आया है तो जरूर स्वर्ग रचेंगे ना, नहीं तो अवतार लेने की क्या दरकार थी। जरूर भारत को स्वर्ग बनाया था और अब फिर से बना रहे हैं। पहले बनाया था, अब बना रहे हैं। वहां भी मंदिर आदि होंगे नहीं। और तुम जानते हो बाबा भारत में आया है और भारत को स्वर्ग बनाने। तो बाबा ने समझाया माया के तूफान तो सभी को आएंगे। बाबा से आकर पूछो, ज्ञान और योग का भी अनुभव पूछो। संकल्प जो विकल्प बन जाए, जो आपके थॉट जो है वो नेगेटिव बन जाते हैं, उनका भी अनुभव पूछो कि बाबा, बाबा तो सबसे आगे हैं, तो इन तूफानों से पास जरूर होते हैं। बाबा साहब ने तो तूफान आए, इतनी बड़ी बड़ी बातें आई, उनसे क्रॉस किया उन्होंने। और हम बाबा को याद करते हैं, फिर भी माया कम नहीं है। कितना ही बाबा योग लगाओ फिर भी माया कम नहीं है। अब जितना रुस्तम उतना माया पूरा सामना करेगी। जितना रुस्तम बनोगे, पावरफुल बनोगे, उतना माया भी पूरा सामना करेगी। बाबा डरना नहीं। लिखते हैं बाबा माया को बोलो कि तंग ना करे। क्या बोलेगा बाबा? बोलेगा माया को तंग ना करे। बाबा कहते हैं परंतु माया तूफान तो मचाएगी, बस तुमने डरना नहीं है। बातें आएगी लास्ट तक, पर डरना नहीं, बात को पकड़ना नहीं। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। अभी सुनेंगे हम धारणा के लिए मुख्य सार। क्या धारणा का मुख्य सार होगा? बाप को पूरा हिसाब दे, फिर ट्रस्टी बन सब चिंताओं से मुक्त हो जाना है। बाप के फरमान पर चिंता से मुक्त हो गए, अब बाप के फरमान पर, ऑर्डर पर पूरा पूरा चल मदद का पात्र बनना है।
दूसरा, मनुष्यों के डूबे हुए बेड़े को सेल्वेशन आर्मी बन पार करना है। बाप का मददगार बन पूजनीय लायक बनना है। बाप का मददगार बन गया उन्हें पूजनीय और लायक बनना है। लायक बन तभी पूजनीय बनेंगे।
हम्म।
करना क्या है उसके लिए? वरदान, हर सेकंड, हर श्वास, हर खजाने को सफल करो। सफलता की खुशी अनुभव करने वाले सफलता मूर्त भव। कौन है आज हम? सफलता की एक मूर्ति।
सफलता।
कैसे पता लगेगा? मूर्ति से कैसे पता लगेगा? सफलता की खुशी अनुभव करेंगे, मूर्ति हमेशा खुश दिखाई देती है।
हम्म।
वो कैसे हो सकेगा? जब आप हर सेकंड, हर संकल्प को, हर श्वास को और हर खजानों को, बाबा ज्ञान दान मिल रहे हैं हमको, ज्ञान के, गुणों के, शक्तियों के, उनको सफल करोगे, आगे बढ़ाओगे तो सफलता की खुशी अनुभव करोगे और क्या मिल बनोगे? सफलता मूर्त। बाबा ने कहा सफलता मूर्त बनने का विशेष साधन है हर सेकंड को, हर श्वास को, हर खजाने को सफल करो, इन्वेस्टमेंट करो। यदि संकल्प, बोल, कर्म, संबंध, संपर्क में सर्व प्रकार की सफलता का अनुभव करना चाहते हो तो सफल करते जाओ, व्यर्थ नहीं जाए। संकल्प, बोल, कर्म व्यर्थ नहीं जाए। चाहे स्व के प्रति सफल करो, चाहे और आत्माओं के प्रति सफल करो, तो ऑटोमेटिकली सफलता की खुशी अनुभव करते ही रहेंगे। क्यों? क्योंकि सफल करना अर्थात वर्तमान में सफलता प्राप्त करना और भविष्य के लिए जमा करना। तो इसके लिए स्लोगन है, जब संकल्प में भी, जब संकल्प में भी कोई आकर्षण आकर्षित ना करे, तब कहेंगे संपूर्णता की समीपता।
संकल्प
अब हम संपूर्ण बन गए हैं, उसके समीप आ गए हैं। कैसे बदल गया? जब किसी का कोई थॉट भी हमारे को आकर्षित ना करे, है ना, संकल्प में भी कोई आकर्षण आकर्षित ना करे, तब कहेंगे संपूर्णता की समीपता। ओम शांति।
ओम शांति।